फ्रेंड्स नमस्कार, मैं हूं आपका फ्रेंड Kamal Nandlal और मैं आप सभी दर्शकों का welcome करता हूं आप ही के अपने चैनल Kamal Nandlal पर, यूट्यूब, फेसबुक और आईजीटीवी नेटवर्क पर। फ्रेंड्स, हम आपके लिए लेकर आए हैं स्पेशल सीरीज़ के अंतर्गत Weekly horoscope, साप्ताहिक राशिफल। और ये जो साप्ताहिक राशिफल है ये रहेगा सोमवार 10 जुलाई 2023 से लेके रविवार 16 जुलाई 2023 तक। इस साप्ताहिक राशिफल में हम बात करेंगे मेष से लेकर मीन राशि के साप्ताहिक राशिफल की और साप्ताहिक अनुसार राशि अनुसार उपाय भी बताएंगे आपको। इसके साथ साथ साप्ताहिक राशिफल के दौरान ही चार पर्वों से संबंधित विशेष उपाय बताएंगे आपको। आपको जानकारी देंगे ग्रह और गोचर की कि क्या परिवर्तन होने जा रहा है, क्या राशि परिवर्तन है, क्या नक्षत्र परिवर्तन है पूरे सप्ताह भर में। इसके अलावा जानकारी देंगे विशेष पर्वों के बारे में, पूरे सप्ताह भर के सभी विशेष पर्व किस दिन है, और बताएंगे आपको शुभ योगों के बारे में कि पूरे सप्ताह में कौन से शुभ योग बन रहे हैं, कौन सा शुभ मुहूर्त बन रहा है, वाहन खरीदने का मुहूर्त, गाड़ी विवाह का मुहूर्त, है ना, इसके अलावा गृह प्रवेश का मुहूर्त इत्यादि बहुत सारी चीज़ें बताएंगे। तो चलिए साप्ताहिक राशिफल की शुरुआत करते हैं और सबसे पहले बात करेंगे ग्रह और गोचर की। मित्रों, इस सप्ताह सूर्य का सफर मिथुन राशि में पुनर्वसु नक्षत्र के पहले चरण से कर्क राशि में पुनर्वसु नक्षत्र के चौथे चरण तक रहेगा और सूर्यदेव सोमवार 17 जुलाई 2023 को सूर्य उदय होने से पहले, मतलब वैसे अंग्रेजी कैलेंडर के हिसाब से तो वो 17 जुलाई लग जाएगी, अन्यथा हिंदी कैलेंडर के हिसाब से वो 16 जुलाई ही काउंट होगी। सूर्योदय से पहले सुबह पाँच बजकर उन्नीस मिनट पर राशि परिवर्तन करके कर्क राशि में आ जाएंगे और इसी के साथ ही कर्क संक्रांति मनाई जाएगी। चंद्रमा का सफर मीन राशि में रेवती नक्षत्र से मिथुन राशि में आर्द्रा नक्षत्र तक रहेगा। मंगल का सफर सिंह राशि में मघा नक्षत्र के दूसरे चरण से तीसरे चरण तक रहेगा। बुध का सफर कर्क राशि में पुनर्वसु नक्षत्र के चौथे चरण से पुष्य नक्षत्र के चौथे चरण तक रहेगा। गुरु का सफर मेष राशि में भरणी नक्षत्र के पहले चरण से दूसरे चरण तक रहेगा। शुक्र का सफर सिंह राशि में मघा नक्षत्र के पहले चरण से दूसरे चरण तक रहेगा और शनि का सफर वक्री अवस्था में कुंभ राशि में शतभिषा नक्षत्र के दूसरे चरण से आगे बढ़ेगा। अब बात करते हैं इस सप्ताह के विशेष पर्वों के बारे में। देखिए, इस सप्ताह का सबसे बड़ा खास सावन का ये सप्ताह है। सप्ताह की शुरुआत ही सोमवार 10 जुलाई 2023 को सोमाष्टमी और पहला सावन का सोमवार मनाया जाएगा। 21 साल बाद सोमाष्टमी का पर्व मनाया जाएगा। 21 साल बाद सोमवार के दिन अगर सावन के महीने में कृष्ण पक्ष की अष्टमी आ जाती है तो उसे सोमाष्टमी कहते हैं। 21 साल बाद ये सावन के महीने में सोमवार की अष्टमी का पर्व पड़ रहा है।
मंगलवार 11 जुलाई को दूसरा मंगलागौरी पर्व मनाया जाएगा। गुरुवार 13 जुलाई को कार्तिका दीपम और कामिका एकादशी मनाई जाएगी। शुक्रवार 14 जुलाई को सावन शुक्र प्रदोष है और शनिवार 15 जुलाई को सावन का बड़ा अति विशिष्ट दिन, वो है सावन की शिवरात्रि, और शनिवार होने के कारण ये और ज़्यादा महत्वपूर्ण हो गया है। रविवार 16 जुलाई को कर्क संक्रांति मनाई जाएगी। तो चलिए अब जानते हैं पूरे सप्ताह भर के शुभ योगों के बारे में। देखिए, इस सप्ताह में कोई भी रवि योग नहीं है। इस सप्ताह में एक सर्वार्थ सिद्धि योग है, यह है मंगलवार 11 जुलाई 2023 को, और दूसरा है बुधवार 12 जुलाई को। दो सर्वार्थ सिद्धि योग हैं। अमृत सिद्धि योग 11 जुलाई को रहेगा। द्विपुष्कर योग इस सप्ताह नहीं है, त्रिपुष्कर योग नहीं है, गृह प्रवेश का मुहूर्त नहीं है, विवाह मुहूर्त नहीं है। हाँ, संपत्ति क्रय विक्रय का जो मुहूर्त है वो है शुक्रवार 14 जुलाई को। वाहन का क्रय विक्रय का यानी कि गाड़ी खरीदने बेचने का जो मुहूर्त रहेगा वो रहेगा सोमवार 10 जुलाई को और शुक्रवार 14 जुलाई को। तो चलिए अब साप्ताहिक राशिफल की राशि अनुसार शुरुआत करते हैं और मेष से लेकर मीन राशि के बारे में आपको बताएंगे। पूरे साप्ताहिक राशिफल का आपको निचोड़ देंगे और साथ साथ आपको बताएंगे राशि अनुसार कुछ सिंपल उपाय और पर्वों से संबंधित चार उपाय भी बताएंगे विशेष। तो शुरुआत इसकी करते हैं पहली राशि मेष यानी Aries के साथ में। मेष राशि वालों, ये सप्ताह खुशनुमा रहेगा, परिवार को पूरा समय देंगे, पुराने मुद्दों को लेकर चिंता रहेगी, भाई बहन से लाभ मिलेगा, कारोबारी यात्रा से लाभ होगा। उपाय ये करें कि पानी में गुड़ मिलाकर शिवलिंग का अभिषेक करें। दूसरी राशि वृष यानी टॉरस की बात करेंगे। सप्ताह मिश्रित रहेगा, निर्णय क्षमता में वृद्धि होगी, पुरानी परेशानी हल होगी, दफ्तर में अतिरिक्त जिम्मेदारी मिलेगी, पेट के रोग परेशान करेंगे। उपाय ये करें कि शिवलिंग पर गाय के घी से अभिषेक करें। तीसरी राशि मिथुन यानी जमुना की बात करेंगे। सप्ताह क्लेशकारी रहेगा, बहसबाजी के कारण परेशान रहेंगे, लंबी यात्रा के योग हैं, सहकर्मी वाद विवाद, सहकर्मियों से वाद विवाद के योग है, छात्र कड़ी मेहनत करेंगे। उपाय ये करें कि पानी में कुशा डालकर शिवलिंग का अभिषेक करें। तो अब समय है पहले पर्व विशेष के उपाय का। यह है पहला सावन का सोमवार। डिप्रेशन से मुक्ति पाने के लिए क्या करें? दूध में अपनी छाया देखें और संभव हो तो किसी सफ़ेद शिवलिंग पर अभिषेक कर लें या किसी भी शिवलिंग पर उसका अभिषेक कर लें। बात करेंगे चौथी राशि कर्क यानी कि कैंसर की। यह सप्ताह कष्टकारी रहेगा, ध्यान भटका रहेगा, सेहत खराब रहेगी, अनावश्यक तनाव लेने से बचें, आर्थिक स्थिति मजबूत रहेगी, इच्छाएं पूरी होंगी। उपाय ये करेंगे शिवलिंग पर पंचामृत से अभिषेक करें। पांचवी राशि सिंह यानी लियो की बात करेंगे। सप्ताह चुनौतीपूर्ण रहेगा, भाषा पर नियंत्रण रखें, बहसबाजी के योग हैं, धर्म कर्म में रुचि लेंगे, भाई बहन का पूरा सहयोग रहेगा, सेहत का ख्याल रखें। उपाय ये करें कि पानी में लाल चंदन मिलाकर शिवलिंग का अभिषेक करें। छठी राशि कन्या यानी कि वर्गों की बात करेंगे। ये सप्ताह लाभकारी रहेगा, व्यापारिक लाभ होगा, दाम्पत्य मतभेद हल होंगे, सेहत नरम रहेगी, किसी पर ज़्यादा भरोसा ना करें, धोखाधड़ी के योग हैं। उपाय ये करें कि पानी में मिश्री मिलाकर शिवलिंग का अभिषेक करें।
तो अब समय है दूसरे पर्व विशेष उपाय का, यह है दूसरा मंगला गौरी पर्व। तो देखिए, दाम्पत्य सुख में वृद्धि के लिए देवी मंगला गौरी पर गुड़ चढ़ाकर पति पत्नी इसे मिलकर सेवन करें। बात करेंगे सातवीं राशि तुला यानी लिब्रा की। यह सप्ताह चिंताग्रस्त रहेगा, साझेदार से संबंध कटु रहेंगे, कारोबारी लाभ के योग हैं, दफ्तर में सीनियर्स का सहयोग मिलेगा, सेहत के प्रति थोड़ा सा परेशान रहेंगे। उपाय ये करें कि गन्ने के रस से शिवलिंग का अभिषेक करें। आठवीं राशि वृश्चिक यानी कि स्कॉर्पियो की बात करेंगे। सप्ताह धनदायक रहेगा, आर्थिक मजबूती आएगी, धन लाभ के योग हैं, नौकरी में सफल रहेंगे, घर में कोई छोटी मोटी पार्टी का आयोजन होगा, भाग्य बल से कामकाज पूरे होंगे। उपाय ये करेंगे शिवलिंग पर दही से अभिषेक करें। नवी राशि धनु यानी कि सेजिटेरियस की बात करेंगे। ये सप्ताह शानदार रहेगा, नौकरी पेशा को लाभ होगा, बहुत खुश रहेंगे, शुभ कार्यों पर खर्चा होगा, भाई बहन से लाभ मिलेगा, कार्यक्षेत्र में भागदौड़ रहेगी। उपाय ये करें कि मिश्रित फल के रस से शिवलिंग का अभिषेक करें। तो अब समय है तीसरे पर्व विशेष उपाय का, यह है कामिका एकादशी। सुख समृद्धि में वृद्धि के लिए भगवान लक्ष्मी नारायण के मंदिर में शंख अर्पित कर दें, बड़ी विशेष सफलता मिलेगी आपको। बात करेंगे दसवीं राशि मकर यानी कि कैप्रिकॉन की। यह सप्ताह समस्यावान रहेगा, थकान महसूस करेंगे, बातचीत में विनम्र रहें, छात्रों का मन पढ़ाई से हटेगा, कोई खुशखबरी मिलेगी, सेहत पर ध्यान दें। उपाय यह करें कि सरसों के तेल से शिवलिंग पर अभिषेक करें। ग्यारहवीं राशि कुंभ यानी कि एक्वेरियस की बात करेंगे। सप्ताह सफल रहेगा, काम के कारण पहचान बनेगी आपकी, जीवन शैली में बढ़त होगी, पारिवारिक यात्रा के योग हैं, ज़्यादा खर्चों के कारण हाथ तंग रहेगा। उपाय ये करेंगे पानी में काले तिल डालकर शिवलिंग का अभिषेक करें। बारहवीं राशि मीन यानी पाइसेस की बात करेंगे। ये सप्ताह सुखकारी रहेगा, सुख सुविधाओं में वृद्धि होगी, सेहत ठीक रहेगी, कारोबारी लाभ होगा, हर काम आसानी से पूरा होगा, अधिकारी सहयोग करेंगे। उपाय ये करेंगे पानी में पीला चंदन डालकर शिवलिंग का अभिषेक करें। तो दोस्तों अब समय है चौथे पर्व विशेष उपाय का, और यह है सावन की शिवरात्रि, बड़ा विशेष दिन है ये। तो कानूनी बाधा से छुटकारा पाने के लिए बारह नीले अपराजिता के फूल काले शिवलिंग पर चढ़ाकर उसे जल प्रवाह कर दें। तो दोस्तों आज हमने बात करी साप्ताहिक राशिफल की, और ये साप्ताहिक राशिफल रहा सोमवार 10 जुलाई 2023 से लेकर रविवार 16 जुलाई 2023 तक। ऐसे ही विशेष एपिसोड्स को लेकर कल आपसे फिर मुलाकात होगी। आज के लिए बस इतना ही, इजाज़त दीजिए, नमस्कार, नमः शिवाय।